नमस्कार, मैं ईशान चौधरी आप सभी फ्यूचर ऑफिसर्स का स्वागत करता हूं। सिक्सटी एट bpsc परीक्षा को ध्यान में रखते हुए आज हम कुछ जीव विज्ञान के mcq हल करेंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर 446 आपके सामने है। देखिए प्रश्न क्या पूछ रहा है कि which among the following is not a function of thyroid hormones. निम्नलिखित में से कौन थायराइड हार्मोन का कार्य नहीं है। तो पहले ये समझ लेते हैं थायराइड हार्मोन होता कहाँ है। थायराइड हार्मोन निकलता है थायराइड ग्लैंड से, और थायराइड ग्लैंड कहाँ होती है? गले में। ठीक है, थायराइड ग्लैंड गले में होती है, उसी के बारे में पूछ रहा है। ऑप्शन क्या क्या दिए हुए हैं कि regulation of basal metabolic rate, basal चयापचय दर का विनियमन। ठीक है, ऑप्शन बी कह रहा है एरिथ्रोपोइसिस। ठीक है, ऑप्शन सी कह रहा है maintenance of electrolyte balance, electrolyte का संतुलन बनाए रखना शरीर में। Option D regulation of diurnal cycle, दैनिक चक्र का विनियमन। और ई उपरोक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो देखिए नहीं पूछ रहा है, सीधे उत्तर पे आएंगे। तो <clears throat> दैनिक चक्र का जो विनियमन है ये कहाँ से काबू होता है? तो ये होता है पीनियल ग्लैंड। ठीक है, जो पीनियल ग्लैंड होती है वो कहाँ पाई जाती है? मस्तिष्क के अंदर। ठीक है, मस्तिष्क के अंदर पाई जाती है। और इसका मुख्य कार्य क्या होता है? देखिए जो आंखें होती हैं हमारी वो क्या हैं, वो ही देखती हैं, उन्हीं से हमें पता चलता है कि दिन हो गई कि रात हो गई। हमें आंखें तो देख के ही तो हम बता सकते हैं कि सूरज ढल चुका है और रात हो गई है। तो ये जो जानकारी है ये मस्तिष्क तक किसके द्वारा पहुंचती है? आंखों के द्वारा। भाई मस्तिष्क खुद तो देखता नहीं है ना, तो आंखों द्वारा पहुंचती है कहाँ तक? मस्तिष्क तक। और मस्तिष्क क्या करेगा फिर इसी के द्वारा जो पिट्यूटरी ग्लैंड है मस्तिष्क में वो क्या करेगी, एक <clears throat> हार्मोन रिलीज करती है जिसका नाम है मेलेटोनिन। ठीक है, कौन कर रही है? पीनियल ग्लैंड। क्या नाम है उसका? मेलेटोनिन। मेलेटोनिन। और ये क्या करता है, ये जो मेलेटोनिन है ना ये हिसाब रखता है दिन और रात का। और मेलेटोनिन ही आप जब आंखें बंद करके लेटते हो और कमरे में अंधेरा कर लेते हो तो पीनियल ग्लैंड ही मेलेटोनिन जो है रिलीज़ करती है, जिसकी वजह से नींद आती है। ठीक है, तो छात्रों की पढ़ाई में सबसे बड़ा अवरोध है मेलेटोनिन। पढ़ने बैठते हैं तो मेलेटोनिन रिलीज़ हो जाता है और नींद आने लगती है। ठीक है, ये बात हो गई पीनियल ग्लैंड की। और थायराइड ग्लैंड का कौन सा फंक्शन नहीं है, कार्य नहीं पूछा है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा, दैनिक चक्र का विनियमन। ये कौन करेगा? पीनियल ग्लैंड। ठीक है, प्रश्न नंबर 446 हमने देखा, हम लोग आगे बढ़ेंगे। बाकी तीनों ए बी और सी, ये तीनों थायराइड ग्लैंड के ही फंक्शन है, थायराइड हार्मोन के। ठीक है, और थायराइड हार्मोन थायराइड ग्लैंड से निकलेगा, गले में होती है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर चार सौ सैंतालीस आपके सामने प्रश्न पूछ रहा है, गॉइटर या घोंघा निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो आपके ऑप्शन दिए हुए कैल्शियम की कमी की वजह से, आयोडीन की अधिकता से, ऑप्शन सी कह रहा है आयोडीन की कमी, ऑप्शन डी कैल्शियम की कमी, माफ़ कीजिएगा, ऑप्शन डी कह रहा है कैल्शियम की अधिकता या अधिशेष, ठीक है, और ई उपरोक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो देखिए ऐसा है, घोंघे में होता क्या है, घोंघे में जो थायराइड ग्लैंड होती है ना गले के अंदर, अभी हम पीछे बात कर रहे थे, वो बड़ी हो जाती है, फूल जाती है, तो गला सूज जाता है काफ़ी, जो घोंघा या गोइटर होती है इस बीमारी में। और ये होता किसकी वजह से है? ये होता है आयोडीन की कमी की वजह से, ठीक है। ये एक तरह की डिफिशेंसी डिसीज़ है, ठीक है, इसमें कोई जीवाणु वगैरह नहीं है, डिफिशेंसी डिसीज़ में आता है आयोडीन की कमी से। तो जिस व्यक्ति को जो है ये घोंघा हो जाता है उसको आयोडीन प्रचुर मात्रा में नहीं मिलता उसके शरीर को। फिर डॉक्टर क्या करते हैं, अब ऐसा नहीं कि कोई जो है एक चम्मच आयोडीन खिला दिया, तो आयोडीन हमारे शरीर में ज़रूरत होती है पर बहुत कम मात्रा में, तो सोडियम आयोडाइड ये दिया जाता है और पोटेशियम आयोडाइड, ये दो सॉल्ट है जो आयोडीन के शरीर में पूर्णता करते हैं। हमारे घर में जो नमक आता है उसकी थैली पे लिखा रहता है ना आयोडाइज साल्ट, तो सॉल्ट तो होता है जो हम लोग खाते हैं, नमक होता है N A C L, sodium chloride, ठीक है। आप इसमें क्लोरीन की जगह आयोडीन लगा दीजिए तो सोडियम आयोडाइड बन गया। पर सोडियम आयोडाइड अगर हम एन ए सी एल की तरह खाएंगे तो हमारे शरीर में विकार उत्पन्न होने लगेंगे। किसी भी चीज़ की अधिकता नुकसानदायक है। नमक भी आप ज़्यादा खा लीजिए तो जो है रक्तचाप बढ़ जाता है, बीपी बढ़ जाता है। बहरहाल उसको छोड़ते हैं, यहाँ देख लेते हैं सोडियम आयोडाइड और पोटेशियम आयोडाइड, इनसे आयोडीन की कमी पूरी होती है और घोंघा आयोडीन की कमी से होता है, गले में सूजन आ जाती है, ठीक है। और आयोडाइज नमक हम लोग के घरों में आता है, उसमें जो है मिलता है आयोडीन, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर चार सौ अड़तालीस आपके सामने है। प्रश्न पूछ रहा है आपसे कि इनमें से किस हार्मोन के कामकाज के में एक विसंगति से मधुमेह हो सकता है, ठीक है। ये डायबिटीज़ जो है वो किस हार्मोन के ना निकलने से हो जाती है। अब डायबिटीज़ में क्या होता है, जो मधुमेह है उसमें जो रक्त होता है ना मानव शरीर में, उसमें शुगर की मात्रा जो है वो बढ़ जाती है और उसकी वजह से क्या होता है, तमाम तरह के विकार उत्पन्न होने लगते हैं। घाव जल्दी नहीं भरता, अगर घाव हो जाएगा जो है जो आपकी स्किन है उसमें जो है अलग अलग तरह के घाव होने लगते हैं, सांस फूलने लगती है, बीपी बढ़ने लगता है, बहुत तमाम दिक्कतें शुरू हो जाती हैं। और जो हमारा खून है या जो हमारा ब्लड है उसमें जो शुगर आ रही है उसको कौन कंट्रोल करता है, तो वो कंट्रोल होता है इंसुलिन के द्वारा।
ठीक है, इंसुलिन हार्मोन होता है। और ये इंसुलिन कहाँ से निकलता है? ये निकलता है पेनक्रियाज से। किससे? पेनक्रियाज। पेनक्रियाज या हिंदी में कहते हैं अग्नाशय। ठीक है, तो इनसे इंसुलिन निकलता है और इंसुलिन ही रेगुलेट करता है ब्लड शुगर को। तो जब इंसुलिन निकलना कम हो जाता है पेनक्रियाज से तो उस स्थिति में मधुमेह हो सकता है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इंसुलिन। 448 का हम लोग आगे बढ़ेंगे। एक देखिए 400 पेनक्रियाज या अग्नाशय की बात हुई है तो एक थोड़ा एडिशनल इन्फॉर्मेशन और देते हैं, रिवीजन हो जाएगा कि जो पेनक्रियाज हैं वो दोनों ही एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ग्लैंड दोनों की तरह फंक्शन करती हैं। एंडोक्राइन मतलब डक्टलेस ग्लैंड, डायरेक्ट खून में अपना जो है जो स्राव है या जो उनका सेक्रीशन है उसको डाल देती हैं। तो कौन सा है वो? हार्मोन है इंसुलिन। ये एंडोक्राइन की तरह फंक्शन किया जब पेनक्रियाज ने। और एक्सोक्राइन की तरह कब फंक्शन करेगी? जब वो डक्ट के थ्रू या नलिकाओं के माध्यम से अपना स्राव या सेक्रेशन भेजेगी। तो ये कहाँ होता है? जब डाइजेशन की बारी आती है तो पेनक्रियाज से निकलता है, हार्मोन्स निकलते हैं, एंजाइम्स निकलते हैं ना खाने को पचाने के लिए छोटी आंत में, तो वहाँ एक्सोक्राइन। पेनक्रियाज अकेली ऐसी है हमारे शरीर में मानव अंग या ऑर्गन है जो दोनों एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों की तरह फंक्शन करता है। ठीक है, प्रश्न नंबर 448 देखा, हम लोग आगे बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 449 आपके सामने है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि which of these show no movement in mammals, इनमें से कौन स्तनधारियों में कोई जो है मूवमेंट नहीं दिखाता। तो इसमें क्या दिया हुआ है, नीचे चार तरह के जोड़ दिए हुए हैं अलग अलग या हड्डियों के प्रकार दिए हुए हैं, और आपसे पूछा है कि क्या इनमें कोई मूवमेंट होता है, मतलब आप इनको हिला डुला सकते हैं कि नहीं, उसके बारे में पूछा। तो पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, देखिए आपको हड्डियों के बारे में जब पूछा जाएगा तो नाम के साथ पूछा जाएगा, इसलिए कुछ नाम हड्डियों के जानने ज़रूरी हैं, है ना, कि इसमें कितनी हड्डियाँ होती हैं किस भाग में। जैसे हम लोग देखते हैं हमारे रिब्स जो पसलियाँ हैं वो कितनी हैं, पैरों में कितनी हड्डियाँ हैं, घुटने में, माफ़ कीजिएगा, आपके जो स्कल है उसमें कितनी हड्डियाँ हैं, तो इस तरह की चीज़ें और जोड़ किस किस प्रकार के हैं और कुछ हड्डियों के नाम, तो ये प्रश्न पूछा जाता है। तो इसीलिए मैं कुछ नाम डाल के लाया हूँ उसमें हड्डियों के, जिससे इनका नाम भी पता चल जाएगा और प्रश्न भी हल हो जाएगा, दोनों ही काम हो जाएंगे। आते हैं वापस प्रश्न पर। पहला ऑप्शन दिया हुआ है joint between atlas and axis, atlas और अक्ष के बीच का जोड़। अब ये हड्डी कहाँ पाई जाती है? ये हड्डी पाई जाती है आपकी गर्दन में। ठीक है, एटलस और एक्सिस, बस इतना याद रख लीजिए, एटलस और एक्सिस नाम की जो हड्डियाँ हैं, ये ये जो जोड़ है ये कहाँ मिलता है? गर्दन में। तो अब आप बताइए, आप अपनी गर्दन घुमा सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल घुमा सकते हैं, 180 डिग्री तो घूमती है कम से कम, 360 नहीं घूमेगी तो, है ना। और ये किस तरह का जॉइंट है? पाइवट जॉइंट, अब ये पाइवट क्या होता है, तो इसको हम लोग जब फिजिक्स पढ़ेंगे तब देखेंगे कि पाइवट क्या होता है मैकेनिक्स में, ठीक है। तो ये पाइवट है। पाइवट आप बस ये समझ लीजिए कि ये अगर ऐसा है तो इसके ऊपर अगर आपने कुछ लगा दिया इस प्रकार का तो ये घूम सकता है, तो ये पाइवट जॉइंट बोला जाता है। आप एक तरह के समझ लीजिए कि जो पहले घूमने वाले फुहारे आते थे वो एक तरह का पाइवट जॉइंट है, है ना, बैरिंग के साथ घूम सकता है। उतना काफ़ी है समझने के लिए, बहुत ज़्यादा डिटेल में हमें इंजीनियरिंग नहीं करनी है इसमें, ठीक है। एटलस और एक्सिस एक तरह का पाइवट जॉइंट है। गर्दन हमारी घूम रही है ना एक धुरी पर, वो पाइवट जॉइंट कहलाता है, ठीक है। आगे चलें, ऑप्शन बी क्या कह रहा है, घुटने का जोड़। तो भाई ये तो सबको हमें पता है, घुटने में जोड़ नहीं होगा तो चलेंगे कैसे, ठीक है। सीढ़ियाँ उतरना सब जगह तो घुटना काम आता है। और एक समय के बाद जब घुटने जो बुढ़ापे में जब आदमी की उम्र हो जाती है, दिक्कत देने लगते हैं, तब गठिया रोग से ग्रस्त हो जाता है व्यक्ति, है ना। चलिए अब गठिया का प्रश्न आएगा उसके बारे में तब चर्चा करेंगे। बहरहाल घुटने का जोड़ में भी मूवमेंट होता है, ठीक है। और ऑप्शन सी क्या करें, खोपड़ी की हड्डी। तो बताइए क्या खोपड़ी की हड्डी आप चला सकते हैं? नहीं ना। जो कपाल होता है उसमें कोई हड्डी मूव नहीं कर सकती, केवल आपकी जो है जॉ को छोड़ के, जो जबड़े की हड्डी है एक नीचे वाली, उसको छोड़ के कोई और हड्डी आप चला नहीं सकते। तो ये खोपड़े की बात हो रही है, कपाल के ऊपर की, तो उसकी हड्डियाँ फिक्स होती हैं अपनी जगह, ये नहीं चला सकते। पूछा है नहीं, तो यही इसका सही उत्तर होगा। ऑप्शन डी देख लेते हैं, कार्पल्स के बीच का जोड़। अभी कार्पल्स कहाँ होते हैं? कार्पल्स आपके पाए जाते हैं कलाई में, ठीक है। तो आपकी कलाई जो है वो घूमती है, और कलाई के लिए का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल कौन करता है क्रिकेट में? स्पिन बॉलर, ठीक है, रिस्ट आर्म बॉलर बोलते हैं ना, कलाई से बॉल को घुमा देता है, ठीक है। प्रश्न नंबर 449 हमने देखा, हम लोग आगे बढ़ेंगे। 67 और 68 bpsc के लिए mains क्लासेस 3 अक्टूबर से शुरू हो गए हैं हमारे यहाँ, और 68 bpsc के लिए प्रिलिमिनरी टेस्ट क्लासेस 2 अक्टूबर से शुरू हो गई हैं। प्रश्न नंबर 450 आपके सामने है। प्रश्न आपसे पूछा कि निम्नलिखित में से कौन हड्डियों और जो है कार्टिलेज के बीच संपर्क के बिंदु हैं, ठीक है। कार्टिलेज की बात हो रही है तो बोन और कार्टिलेज में क्या फ़र्क है? बोन सख्त होती है, कार्टिलेज मुलायम हड्डी होती है। दोनों हैं कनेक्टिव टिश्यू, हड्डी और कार्टिलेज दोनों ही एक तरह के ऊतक हैं, कनेक्टिव ऊतक, ठीक है। तो उसमें कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा। कार्टिलेज कान सबसे अच्छा उदाहरण जिसको आप महसूस कर सकते हैं, आपके कान में कार्टिलेज होती है, ठीक है। अब पूछ कह रहा है कि हड्डियों और कार्टिलेज के बीच का जो संबंध है उसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं। ऑप्शन ए कह रहा है टेंडन्स या कंडरा। तो टेंडन्स क्या है, तो पहले एक समझ लेते हैं संपर्क की क्या बात है। देखिए दो हड्डियों के बीच में जोड़ हो या फिर हड्डी और ये मान लीजिए कार्टिलेज, इसको ऐसे दिखा दिया, घूम जाती है ना, इसके बीच का जोड़, ये दोनों ही संपर्क है, है ना, इनके बारे में पूछ रहा है। अब टेंडन, क्या उनको टेंडन कहते हैं बताइए? टेंडन क्या होता है? टेंडन जो है वो हड्डी से मांसपेशी को या बोन से मसल को जोड़ने का काम करता है। बोन से किसको जोड़ रहा है? मसल को। क्या हो रहा है? टेंडन कहला रहा है, ठीक है। और वहीं जो लिगामेंट है, इसकी बात हो गई, जो लिगामेंट है स्नायु बंधन, ये क्या होता है? ये हड्डी से हड्डी को जोड़ता है, ठीक है। तो ये वाला जोड़ एक तरह से उसको लिगामेंट कहते हैं। तो ये दोनों ही प्रकार के जोड़, देखिए ये तो आएगा नहीं, टेंडन होगा नहीं, ठीक है। लिगामेंट क्या करता है? बोन से बोन को जोड़ता है, हड्डी से हड्डी को। और ये आपसे क्या पूछ रहा है प्रश्न आपसे, contact between bones and cartilage, तो कार्टिलेज के बीच की बात हो रही है या हड्डी से हड्डी को जुड़ रहा है, तो ऑप्शन बी भी नहीं होगा। ऑप्शन सी जॉइंट्स या जोड़, यही इसका सही उत्तर है, ठीक है। जॉइंट्स कहा जाता है एक हड्डी और कार्टिलेज के बीच का जो संबंध है उसे जोड़ या जॉइंट, ठीक है। सरल सा है, पर कई बार exam में आ जाए हमने नहीं पढ़ा तो कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए इस प्रश्न को जोड़ लिया था, जिससे हमारे टेंडन लिगामेंट की भी थोड़ी बहुत जानकारी हमें मिल गई। हम लोग आगे बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर चार सौ इक्यावन आपके सामने प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति हड्डियों के मैट्रिक्स को कठोर बनाती है। तो सीधी सीधी बातें पूछ रहा है कि जो आपकी हड्डियां हैं वो हार्ड क्यों होती हैं, है ना, कठोर क्यों होती है। तो जैसा भी हमने बात की थी, हड्डी क्या है, एक तरह का कनेक्टिव टिश्यू या कनेक्टिव ऊतक है, ठीक है। और हड्डियों में क्या होता है, कैल्शियम और फास्फोरस दो चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। हड्डियाँ कैल्शियम फॉस्फेट की बनी होती है ना, ये फॉर्मूला होता है कैल्शियम फॉस्फेट, ये तीन, तो ये होगा दो और ये होगा तीन, ठीक है। Calcium C A three P two, calcium phosphate की हड्डियाँ बनी होती। और जो <clears throat> फॉस्फेट होता है ये मुलायम होता है, मजबूत कौन सा होता है, कैल्शियम, तो कैल्शियम की वजह से कठोरता होती है हड्डियों में, ठीक है। प्रश्न नंबर चार सौ इक्यावन का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। हम लोग आगे बढ़ेंगे। हड्डियों में दोनों पाया जाता है, कैल्शियम और फास्फोरस, तो गलती मत कर दीजिएगा कि कैल्शियम ही होता है फास्फोरस नहीं होता, फास्फोरस भी होता है, इसको हम फॉस्फेट बोलते हैं। तो कैल्शियम फॉस्फेट की हड्डियाँ बनी होती है, पर कठोरता कैल्शियम की वजह से होती है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे।
प्रश्न नंबर चार सौ बावन आपके सामने प्रश्न पूछ रहा है, dialysing fluid do not have which of the following substances. अपोनो द्रव में निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ नहीं होता? तो पहले समझ लेते हैं डायलिसिस होता क्या है। डायलिसिस वो प्रक्रिया है जिसको हम हिंदी में, शुद्ध हिंदी में समझ सकते हैं छानने की प्रक्रिया, ठीक है। जैसे घर में चाय पत्ती छन, जब चाय बनती है तो छन्नी से छानते हैं, चाय की पत्ती ऊपर रह जाती है, चाय छन जाती है। तो इसी प्रकार ये छानने का जो काम है हमारे शरीर में किसमें होता है? किडनी में, ठीक है, के से दिखा देते हैं। तो ये क्या करता है, आपके खून में जो भी अम्यूनोटिक अमोनिया या नाइट्रोजनस वेस्ट है ना, वो छन के बाहर निकल जाते हैं पेशाब के साथ या यूरिन के साथ, और जो प्योर ब्लड है या जो साफ़ किया खून है वो वापस शरीर में, हार्ट में चला जाता है, दिल में, ठीक है, हृदय में। और ये जब किडनी काम करना बंद कर देती है किसी कारण से, दुर्भाग्यवश, तो क्या होता है फिर व्यक्ति को डायलिसिस की प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। डायलिसिस की प्रक्रिया क्या है, इसको समझ लीजिए एक तरह की कृत्रिम जो है ये किडनी है, इसमें एक मशीन है, उसको लगा दिया जाता है और शरीर का जितना भी खून है वो उस मशीन से होकर गुजरता है और वापस आप शरीर में डाल दिया जाता है। किसी व्यक्ति को ऐसी दिक्कत होती है तो उसे थोड़े थोड़े अंतराल पे डायलिसिस की प्रक्रिया करानी होती है। और ये टेम्परेरी तरीका है, मतलब हमेशा आदमी डायलिसिस की मशीन के सहारे ज़िंदा नहीं रह सकता। अगर उसकी किडनी फेल हो गई है तो उसको दूसरी किडनी चाहिए रिप्लेसमेंट के लिए। ये तो हो गई एक बात, ठीक है। अब आप एक चीज़ को समझिए भाई, चाय पत्ती जैसे हम लोग घर में चाय छानते हैं तो चाय हमारे काम की होती है, उबलने के बाद चाय पत्ती तो कूड़े में फेंकती है। तो उसी प्रकार कौन सी चीज़ छान के बाहर निकाल ली जाती है वो पूछा है आपसे, क्या है? देखिए ऑप्शन ए चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि मैं कूड़ा हूँ या वेस्ट हूँ, क्या नाइट्रोजनी अपशिष्ट। तो अपशिष्ट का मतलब अब इसकी ज़रूरत नहीं है ना, नाम ही लिखा हुआ है, यही हो जाएगा। प्रोटीन हमें चाहिए शरीर में, क्यों? मांसपेशियाँ बनती हैं। इलेक्ट्रोलाइट की ज़रूरी है, इलेक्ट्रोलाइट नहीं होगा तो दिक्कत होगी, है ना, खून में इलेक्ट्रोलाइट होता है। ग्लूकोज, ग्लूकोज आपके शरीर में ऊर्जा के लिए ज़रूरी होता है, ठीक है। तो प्रोटीन, इलेक्ट्रोलाइट, ग्लूकोज ये सब हमें शरीर में चाहिए। अपशिष्ट या वेस्ट इनकी ज़रूरत नहीं है तो ये निकाल दिया जाता है, ठीक है। तो अपरोहन जो द्रव है वो क्या है, हमारे शरीर में जो डायलिस्ड या छना हुआ है जो द्रव्य है, है ना, डायल डायलाइजिंग जो फ्लूइड है उसमें प्रोटीन होता है, इलेक्ट्रोलाइट होता है, ग्लूकोज होता है, ठीक है। और ये सब किसमें, ये सब होता है ग्लूकोज आपका प्लाज्मा में, ठीक है। जैसा प्लाज्मा में कंपोनेंट होता है वैसा ही डायलाइजिंग फ्लूइड होता है, शरीर में घूमता है, किसके, मशीन के द्वारा, ठीक है। और नाइट्रोजन अपशिष्ट है उनको छान के बाहर कर दिया जाता है। प्रश्न नंबर चार सौ बावन हमने देखा, हम लोग आगे चलेंगे। प्रश्न नंबर चार सौ तिरपन आपके सामने है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि which of the following organisms utilises flame cells for excretion. जो फ्लेम सेल होते हैं, फ्लेम कोशिकाएं हैं, उनका प्रयोग कौन सा जीव जो है एक्सक्रीशन के लिए इस्तेमाल करता है, उत्सर्जन के लिए। आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, क्या ये फ्लैट वॉर्म्स हैं, क्या ये राउंड वॉर्म्स हैं, क्या ये हुक वॉर्म्स हैं, क्या ये पिन वॉर्म्स हैं, या none of the above more than one. तो केवल वॉर्म्स जान लेना ज़रूरी नहीं है, इस पर मैं डिस्कस करता हूँ कि क्या है। देखिए जो फ्लैट वॉर्म्स हैं उसके भीतर ये एक तरह की कह लीजिए पूरी प्रजाति है, उसके अंदर कौन-कौन आएगा, तो उसके भीतर आते हैं प्लेनेरिया, हिंदी में भी प्लेनेरिया ही कहेंगे, प्लेनेरिया और एनेलिडा। कुछ एनेलिडा भी प्लेटफॉर्म्स के अंदर आते हैं। फाइलम हो गया ना एनेलिडा, इसके नीचे केंचुआ आता है एनेलिडा में। तो अब ये जो फ्लेम कोशिका है या फ्लेम सेल्स हैं, ये क्या है, तो एक तरह का ना ये आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम है उत्सर्जन के लिए। जैसे हमारे शरीर में किडनी जो कार्य करती है वो इन जीवों में फ्लेम सेल वो काम करते हैं छानने का। और ये फ्लेम सेल जो है एक समझ लीजिए एक प्रिमिटिव फॉर्म है, मतलब पहले फ्लेम सेल बने और आगे चल के जब धीमे धीमे और जो है विकसित जीव उत्पन्न हुए तो उनमें जो फ्लेम सेल का काम था वो धीमे धीमे किडनी ने ले लिया और full fledge excretory system develop हो गया, उत्सर्जन का पूरा पूरा जो चैनल तैयार हो गया, ठीक है, जिसमें किडनी भी आती है। फ्लेम सेल का कौन उपयोग करेगा, तो इसका सही उत्तर होगा प्लेटफॉर्म्स, ठीक है। प्रश्न नंबर चार सौ तिरपन हमने देखा, प्लेटफॉर्म के अंदर प्लेनेरिया, एनेलिडा, कुछ एनेलिडा सारे नहीं, ठीक है। हम लोग आगे चलेंगे। सिक्सटी सेवन और सिक्सटी bpsc के लिए mains टेस्ट सीरीज़ जीएस के लिए दो अक्टूबर से शुरू हो गई है और ऑप्शनल टेस्ट सीरीज़ एक अक्टूबर से शुरू हो गई है, जिसमें history, geography, PSIR, philosophy, LSW, home science और सोशलॉजी के जो है टेस्ट भी विद डिस्कशन भी कराए जाएंगे। आप लोग अधिक जानकारी के लिए ये जो नंबर दिया हुआ है इस पर कॉल कर सकते हैं। प्रश्न नंबर चार सौ चौवन आपके सामने प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन मानव परिसंचरण तंत्र का हिस्सा नहीं है। Which of the following is not part of human circulatory system. तो हमारा जो सर्कुलेटरी सिस्टम है उसके माध्यम से क्या हमारे शरीर में जो ब्लड है या जो खून है वो पूरे शरीर में घूमता है, और खून का मेन काम क्या है, भाई जो है ऑक्सीजन पहुंचाना और जो एनर्जी के लिए ग्लूकोज हो गया उसको कोशिकाओं तक पहुंचाना। ठीक है, तो अब ये पूछ रहा है कि ये जो सर्कुलेटरी सिस्टम है, जो परिसंचरण तंत्र है, उसमें कौन-कौन आएगा। नहीं पूछा है तो अगर हमें पता है कि कौन-कौन आएगा तो जो बच गया वो नहीं होगा, जाहिर सी बात है। ऑप्शन कह रहा है पहला दिल या हार्ट, तो भाई अगर दिल नहीं होगा तो सर्कुलेटरी सिस्टम तो काम ही नहीं करेगा। पंप है ना एक तरह का दिल, तो तो दिल तो होगा ही होगा। रक्त वाहिकाएँ तो रक्त वाहिका भी होंगी, ब्लड वेसल्स, इनके माध्यम से ही तो रक्त का या रुधिर का पूरे शरीर में संचरण होता है, ठीक है, तो ये भी होगा। तीसरा क्या कर रहा है, रक्त, तो भाई ये तो क्या कहें, तो सी तो हो गई, क्या बच गया, त्वचा, त्वचा नहीं होती इसका, ये इसका सही उत्तर है। ठीक, पता होता है हम लोग कई बार ना सवाल को देख के घबरा जाते हैं, तो घबराना नहीं है, इसका सही उत्तर ऑप्शन डी होगा। एक बार आप लोग धैर्य रख के पढ़िए, सवाल गलत नहीं होगा। ठीक है, कोशिश ये रहेगी कि पूरा सिलेबस के जो भी मोस्टली क्वेश्चन है उनको करा दिया जाए एक बार, है ना, यहाँ YouTube के माध्यम से। हम लोग आगे बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 455 आपके सामने। प्रश्न नंबर 455 कह रहा है कि which of the following organisms have single circulatory system, निम्नलिखित में से किस जीव में एकल परिसंचरण तंत्र होता है। तो आपके ऑप्शन है इसमें, क्या ये मछलियाँ हैं, क्या ये पक्षी हैं, क्या ये स्तनधारी हैं, क्या ये सरीसृप हैं, ये उपरोक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो देखिए इस प्रश्न को समझने के दो तरीके हैं, एक तो सीधा सीधा तरीका और एक तरीका वो जो शॉर्टकट मेथड है, तो दोनों ही डिस्कस कर लेते हैं। देखिए मछलियाँ जो हैं, अगर आपको ये पता है कि मछलियों का जो हृदय होता है उसमें दो कक्ष होते हैं, पक्षी के में चार, स्तनधारियों में चार और सरीसृप या रेप्टाइल में तीन कक्ष। ठीक है, ये तो हो गई एक बात। तो जिसके शरीर में दो से ज़्यादा कक्ष होंगे, तो कक्ष ऐसे हो गया ना कि मान लीजिए ये दिल है, तो ये दो कक्ष, मछली की बात कर रहा हूँ, ठीक है, और मानव शरीर का जो होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है, ठीक है, चार कक्ष होते हैं। ये मानव के में मोटा मोटा समझ लीजिए, ये मछली का होता है। तो मछली के में क्या होगा, यहाँ से खून आएगा, यहाँ से निकल जाएगा। तो अगर आपको ये पता है कि आने जाने का एक ही रास्ता है तो वही सिंगल सर्कुलेटरी सिस्टम होगा। सर सर्कुलेटरी सिस्टम का सीधा सीधा एकल परिसंचरण या जो मनुष्यों में द्वि परिसंचरण या डबल सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, उसका सीधा सीधा क्या मतलब है कि आपके जो दिल है या जो आपका हृदय है उससे खून कितनी बार होके गुजर रहा है।
कितनी बार से मतलब कि एक जो पूरी साइकिल है, एक जो पूरा चरण है उसमें कितनी बार, ठीक है। तो मानव शरीर से दो बार जो रक्त है वो होके गुजरता है, ठीक है, एक बार इस वाले हिस्से से, एक बार इस वाले से। जो मछली है इसमें एक ही कक्ष है, एक ही बार खून होके गुजरेगा, ठीक है। एक बार पूछा है तो ये तो हो गया शॉर्टकट तरीका। अब थोड़ी इसकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको बता देते हैं। एडिशनल इन्फॉर्मेशन क्या है, तो मछलियों में क्या होता है कि वो खून जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है, वो जो उसका दिल है मछली का, वो उसको बाहर धक्का दे देता है। कहाँ पर? फेफड़ों में, या उसके में मछली में क्या होते हैं, गलफड़े, गिल्स, ठीक है। और ये जो गिल्स होते हैं या गलफड़े होते हैं उसमें वो कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाती है और ऑक्सीजन उसमें अंदर आ जाती है, ठीक है, और ये सर्कुलेटरी सिस्टम चलता रहता है। तो ये क्या है, मछलियों में एकल प्रणाली। और जो मानव है उसमें क्या होता है, दो हिस्से हो गए इसके। एक तो खून पहले जाएगा दिल में, कौन सा, जो कार्बन डाइऑक्साइड से भरा हुआ है, और वो खून फिर जाएगा फेफड़ों में, फेफड़ों से फिर वापस आएगा हृदय में और फिर पूरी बॉडी में जाएगा। तो दो हो गए परिसरण चरण, या है ना, डबल सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया। ये मैंने दोनों इसलिए बताए हैं कि जिससे आप आपस में कंपेयर कर पाओ, है ना, क्या फ़र्क है। तो सही उत्तर होगा इसका ए मछलियाँ, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 456 आपके सामने है। प्रश्न पूछ रहा है कि what happens when blood groups are not compatible during blood transfusion. मतलब रक्त जो है जब एक व्यक्ति से दूसरे में या ब्लड बैंक से एक जो ब्लड है वो दूसरे में चढ़ाया जाता है और ब्लड ग्रुप सामान्य ना हो या फिर अलग-अलग हो, ठीक है। कल बात की थी हम लोगों ने, एंटीबॉडी चार ब्लड ग्रुप पाए जाते हैं, ए बी, ए बी और ओ, ठीक है। अब ओ ब्लड ग्रुप इनमें से किसी को भी दिया जा सकता है, यूनिवर्सल डोनर बोला जाता है ओ, और ए बी यूनिवर्सल एक्सेप्टर किसी से भी ले सकता है। तो मान लीजिए ए कोई व्यक्ति है, उसका ब्लड ग्रुप है ए, उसको खून की ज़रूरत पड़ी तो वो किससे ले सकता है, या तो ए से ले या तो ओ से ले। जल्दबाजी में बी ब्लड ग्रुप का खून चढ़ा दिया तो गलत हो गया। क्यों मनाही है? कारण अब क्या होगा, जो खून है उसमें आरबीसी का विनाश होने लगेगा, ठीक है। कौन से आरबीसी का? जो खून चढ़ाया जा रहा है उसका, ठीक है। कौन मार देगा? वो आरबीसी, आरबीसी नहीं मारेगा, गलती मत करिएगा, ठीक है। सारा खेल होगा एंटीजन का, ठीक है। वो उस ब्लड ग्रुप के खिलाफ एंटीबॉडी बना लेंगे और वो एंटीबॉडी इसका विनाश कर देंगे। एंटीबॉडी किसमें रहती है? प्लाज्मा में, ठीक है। तो आरबीसी का विनाश हो जाएगा।
आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। एंटीबॉडी बनेगी प्लाज्मा में, खून में प्लाज्मा भी तो रहता है, आरबीसी होती है, डब्ल्यूबीसी होती है, प्लाज्मा होता है, प्लेटलेट्स होते हैं, चार चीज़ें होती है। प्लाज्मा में रहती है एंटीबॉडी, ठीक है, ये मार देगी इसको, आरबीसी को, अगर बाहर से कोई दूसरा खून चढ़ाया गया जो ए के हिसाब से कंपेटेबल नहीं है, या तो ए हो या तो ओ हो, ये उदाहरण के रूप में है केवल। ऑप्शन सी हो गया, हम लोग आगे चलेंगे। प्रश्न नंबर 457 आपके सामने है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन रक्त के थक्के के लिए आवश्यक है। ठीक है, तो आप जो खून का थक्का जमता है, अब खून का थक्का कहाँ आवश्यक होती है? जब कभी चोट लग जाती है तो उसमें खून का थक्का बनने लगता है और फिर अंततः खुरन बन के वो सूख जाता है और जो खून का या रक्त का प्रवाह हो रहा है शरीर के बाहर वो रुक जाता है। रुकना भी ज़रूरी है, है ना, नहीं तो सब खून बाहर निकल जाएगा तो शरीर में क्या जाएगा। ये तो हो गई बात एक। अब कौन ज़रूरी है इसमें से, तो क्या ये फाइब्रोनोजन है, क्या ये एल्ब्यूमिन है, क्या ये ग्लोबुलिन है, क्या ये मैग्नीशियम आयंस है, या उपरोक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो देखिए इसका सही सही उत्तर तो है फिब्रिनोजन। फिब्रिनोजन की ज़रूरत होती है, ये फिब्रिनोजन आवश्यक है, ठीक है। अब ये जो फिब्रिनोजन है ना, ये क्या करेगा, फिब्रिनोजन को मान लेते हैं हम लोग एफ एन से, ये थ्रोम्बिन के साथ मिलके बनाएगा फिब्रिन। फिब्रिन क्या एक तरह की जाली समझ लीजिए, और ये जाली जो है जहाँ पर चोट लगी होती है वहाँ पर शरीर के सतह पर बन जाती है और उसमें आरबीसी आके फंस जाते हैं, थक्का बन जाता है। इतना मोटा मोटा समझ लेते हैं। फिब्रिन, फिब्रिनोजन, थ्रोम्बिन, ये तीन चीज़ें याद रखेंगे। सही उत्तर ए। बाकी ऑप्शन पे चर्चा कर लेते हैं। एल्ब्यूमिन क्या होता है? एल्ब्यूमिन का मेन काम होता है शरीर में ओस्मोटिक बैलेंस बना के रखना। ओस्मोटिक बैलेंस हो गया पानी का लेवल, कितना पानी शरीर से छोड़ना है और कितना पानी शरीर में रखना है, वो जो बैलेंस है वो एल्ब्यूमिन के द्वारा बनता है, ठीक है, उसमें मदद करता है कुल मिला के। जो ग्लोबुलिन है उसका क्या काम है? ग्लोबुलिन का मेन काम आता है जहाँ पर प्रतिरोधी क्षमता या डिफेंस मैकेनिज्म जो शरीर का है वहाँ पर ग्लोबुलिन्स काम आते हैं, ठीक है। तो प्रश्न नंबर 457 हमने देखा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। हम लोग आगे बढ़ेंगे। bpsc 68 के लिए क्लास और टेस्ट सीरीज़ 2 अक्टूबर से हमारे यहाँ शुरू हो गई हैं। इन क्लास नोट्स जो है इकतालीस टेस्ट विद डिस्कशन कराए जाएंगे। आप लोग जो है दिया जो है नंबर है उस पर कॉल करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
Question number four fifty eight आपसे पूछ रहा है what changes may be observed due to increase in carbon dioxide and hydrogen ions inside body. मानव शरीर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आयनों में वृद्धि के कारण का क्या परिवर्तन देखे जा सकते हैं, क्या क्या होता है अगर कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आयन आपके खून में बढ़ जाएं। खून में ही बढ़ेंगे, शरीर के अंदर का मतलब है, ठीक है। आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला सांस लेने के दर में कमी। तो देखिए सबसे पहले तो समझना होगा जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हमारे शरीर में ज़रूरत नहीं होती, ठीक है, हमारे शरीर के लिए वेस्ट प्रोडक्ट है, जिसको बाहर निकालना अति आवश्यक है। किसके द्वारा निकलेगा? फेफड़े, सांस के माध्यम से जो है कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर भेजेंगे, ठीक है। और अगर शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो गई है तो क्या होगा, क्या करना होगा शरीर को? सांस की गति बढ़ानी पड़ेगी। सांस की गति होगी तो जल्दी जल्दी कार्बन डाइऑक्साइड बाहर हो जाएगी। इसको ऐसे समझ लीजिए, आपके पास एक बाल्टी गंदा पानी है, आपको बाहर फेंकना है, बाल्टी आप उठा नहीं सकते, ठीक है, तो ये मत सोचिएगा बाल्टी से बाहर फेंक देते हैं। मान लीजिए जो मग्गा आपके पास एक छोटा सा है, उस बाल्टी से पानी निकालने के लिए वो आपके सांस लेने का दर है, तो आप जितनी जल्दी जल्दी वो मग्गे से पानी बाहर फेंकोगे उतनी जल्दी बाल्टी खाली हो जाएगी। तो समझ लीजिए बाल्टी के अंदर जो गंदा पानी है वो कार्बन डाइऑक्साइड है और जो मग्गा है वो सांस लेने का दर है, एक साथ तो बाहर निकलेगी नहीं सब, ठीक है। तो जितनी जल्दी आप हाथ चलाएंगे उतनी जल्दी बाल्टी खाली होगी। उसी प्रकार जितनी जल्दी सांस लोगे, हम लोग सांस लेंगे, उतनी जल्दी कार्बन डाइऑक्साइड हाइड्रोजन के जो आयन है वो निकल जाएंगे। तो क्या होगा, सांस लेने की दर में वृद्धि, इससे काम हो जाएगा। प्रश्न नंबर चार सौ अट्ठावन का ऑप्शन बी, हम लोग आगे बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 459 आपके सामने है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि bulk of carbon dioxide is transported by which among the following in humans. मनुष्यों में कार्बन डाइऑक्साइड के जो है मुख्यतः निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है? आपका ऑप्शन है डिसॉल्व स्टेट या घुलकर, किसमें, खून में घुलकर, ठीक है। ऑप्शन बी कह रहा है प्लाज्मा इज बाइकार्बोनेट, बाइकार्बोनेट के रूप में प्लाज्मा में। ऑप्शन सी कह रहा है कार्बी कार्बन कार्बिनो हेमोग्लोबिन, ठीक है। ऑप्शन डी मिथेग्लोबिन ग्लोबिन, और ऑप्शन ई उपरोक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो देखिए ऐसा है कि एक फॉर्मूला है बाइकार्बोनेट का, ठीक है, तो बाइकार्बोनेट जो आयन है इसके माध्यम से, इसमें आप देख रहे हैं सी ओ थ्री है, तो कार्बन और ऑक्सीजन, और कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है, सी ओ टू। तो ये सी ओ टू जो है ये जब खून में पहुंचती है तो बाइकार्बोनेट का फॉर्म ले लेती है, ठीक है, और इसी माध्यम से ये बाहर निकाली जाती है बाइकार्बोनेट के फॉर्म में, ठीक है। और ये बाइकार्बोनेट का फॉर्म इसमें होता है प्लाज्मा में। सही उत्तर ऑप्शन बी। मुख्यतः कितनी, सत्तर परसेंट के लगभग जो है कार्बन डाइऑक्साइड वो इसी रूप में निकलती है, किसमें, बाइकार्बोनेट के फॉर्म में। अब बची हुई, बची बीस से पच्चीस जो है वो कार्बिनो हीमोग्लोबिन के फॉर्म में, बीस परसेंट के आसपास लगभग, ठीक है। तो पूरी तरह बाइकार्बोनेट के फॉर्म में नहीं निकलती, एक बात ये हो गई। दूसरा, प्लाज्मा बाइकार्बोनेट के फॉर्म में सत्तर परसेंट निकलेगी, मेच्योरिटी हो गया ना। और ऑप्शन सी जो कार्बिनो हीमोग्लोबिन उसके फॉर्म में बीस परसेंट, क्या बना के, एमाइन, ठीक है, एमाइन के फॉर्म में, अमाइन के फॉर्म में बीस परसेंट और बाइकार्बोनेट के फॉर्म में सत्तर परसेंट, ठीक है। प्रश्न नंबर फोर फोर्टी नाइन हमने देख, फोर फिफ्टी नाइन आप हम लोगों ने देखा। हम लोग आगे चलते हैं, ध्यान रखिएगा वैसे दोनों ही फॉर्म में है, थोड़ा डिटेल में इसलिए बता दिया है, पता नहीं प्रश्न क्या पूछा जाए exam में। हम लोग आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर चार सौ साठ आपके सामने है। प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन मानव लार में मौजूद इलेक्ट्रोलाइट नहीं है। तो देखिए लार में क्या क्या होता है ये पता होगा तो प्रश्न हो जाएगा। पहले ऑप्शन समझ लेते हैं। एन ए पॉजिटिव हो गया सोडियम, ठीक है, सी ए टू पॉजिटिव हो गया कैल्शियम, के पॉजिटिव हो गया पोटेशियम, और सी एल नेगेटिव हो गया क्लोरीन, ठीक है। उपरोक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो आइए समझते हैं, जो मानव में के मुंह में लार बनती है मनुष्यों में, उसमें क्या क्या होता है। तो उसमें सोडियम होता है, उसमें पोटेशियम होता है, उसमें क्लोरीन होता है, इसके अलावा बाइकार्बोनेट, ठीक है। ये तो हो गए इलेक्ट्रोलाइट एनाइन से कैटाइंस। और इसके अलावा क्या होगा, इसके अलावा दो एंजाइम निकलेंगे, ठीक है। एक होता है एमाइलेज और एक होगा लाइपेज। लाइपेज निकलेगा, लाइसोसोम निकलेगा, लाइसोसोम, ठीक है, लाइपेज नहीं, लाइपेज निकलता है पेनक्रियास, पेनक्रियाज और स्मॉल इंटेस्टाइन दोनों में। एमाइलेज और लाइसोसोम, लाइसोसोम मुंह में जो जीवाणु है या कह लीजिए एंटीबैक्टीरियल होता है, ठीक है, लाइसोसोम वो मार देता है। नहीं पूछा है कौन सा नहीं है, कैल्शियम। बाकी क्या क्या मिलेगा तो सोडियम, पोटेशियम, क्लोरीन और बाइकार्बोनेट, साथ में दो एंजाइम एमाइलेज और लाइसोसोम। ठीक है, प्रश्न नंबर 460 देखा, थोड़ी एडिशनल इन्फॉर्मेशन देखी, हम लोग आगे चलते हैं।
प्रश्न नंबर चार सौ इकसठ आपके सामने है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के संबंध में कौन सा सही है। आपके ऑप्शन क्या क्या हैं? ऑप्शन ए कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल से प्राप्त होती है। ऑप्शन बी कह रहा है कि पानी को मिट्टी से स्टेम या तना जो है उसके माध्यम से अवशोषित किया जाता है। Water is absorb from the soil through stem system. प्रकाश संश्लेषण के बारे में हो रहा है, ये नहीं पूछा है कि कौन सा ऑप्शन जो है सही है। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण के संबंध में ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी कह रहा है sunlight is trapped by pigment called xanthophyll. Option D chlorophyll हरे प्रकाश को अवशोषित करता है, क्लोरोफिल एब्जॉर्ब्स ग्रीन लाइट। तो आइए देखते हैं, पहला ऑप्शन कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल से प्राप्त होती है। तो प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड तो चाहिए, और कहाँ से मिलेगी? वायुमंडल से ही तो मिलेगी। प्रकाश जो है पेड़ की हरी पत्तियाँ कार्बन डाइऑक्साइड को सोखेंगी, तो ये तो सही लग रहा है। अब ऑप्शन बी देख लेते हैं। Water is absorb from the soil through stem system. पानी को मिट्टी से स्टेम सिस्टम या तना खींचता है। बताइए कौन खींचता है? तना खींचता है कि जड़ें खींचती हैं? जड़ें खींचेंगी ना, रूट सिस्टम। स्टेम तो खींचता नहीं, तना तो बीच में होता है, ये तो होगा नहीं। सी देख लेते हैं, सूर्य का प्रकाश जेंथोफिल नामक पिगमेंट द्वारा प्रकाश ये संश्लेषण की प्रक्रिया करता है। तो जेंथोफिल करता है कि क्लोरोफिल करता है? क्लोरोफिल करता है ना, जेंथोफिल तो करता नहीं, ये भी नहीं होगा। डी ऑप्शन क्या कह रहा है? क्लोरोफिल हरे प्रकाश को अवशोषित करता है। तो बताइए पत्तियां किस रंग की होती है? अमूमन हरे रंग की होती है, और हमें रंग वो ही दिखाई देता है प्रकृति में जो रंग क्या कर लिया है उसने, रिफ्लेक्ट किया है, ठीक है, वापस भेजा है, और जो रंग सोख लिया है वो तो दिखाई देगा नहीं, ठीक है। और हरा रंग अगर पत्तियां दिख रही हैं तो सीधी सी बात है, हरा रंग तो पत्तियों ने रोका नहीं, हरा रंग तो भेज दिया वापस हमारी आंखों को देखने के लिए, बाकी सब रोक लिया गया, तो ये भी नहीं होगा। समझ में आई बात, क्या कहना चाह रहे हैं इसमें? क्लोरोफिल हरे प्रकाश को अवशोषित करता है, क्लोरोफिल एब्जॉर्ब्स ग्रीन लाइट। तो अगर क्लोरोफिल ग्रीन लाइट को रोक लेगा, ग्रीन लाइट की बात हो रही है, तो पत्तियां कभी हरी दिखाई नहीं देंगी, ठीक है। और हम सभी जानते हैं कि मुख्यतः जो पत्तियां हरी होती हैं, ठीक है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा चार सौ इकसठ का। आगे चलते हैं।
सिक्सटी सेवन और सिक्सटी एट bpsc के लिए mains ऑप्शनल कोर्स हमारे यहाँ जो है सेकेंड अक्टूबर से शुरू हो गया है। History, geography, P S I R, philosophy, L S W, home science, sociology के लिए। आप लोग अधिक जानकारी के लिए जो नंबर दिया हुआ है आठ शून्य शून्य दो दो पाँच पाँच जीरो आठ छः पे कॉल करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। प्रश्न नंबर चार सौ बासठ आपके सामने प्रश्न पूछ रहा है कि minerals are transported through dash along the dash stream of water. खनिजों को डैश के माध्यम से पानी की डैश धारा के साथ ले जाया जाता है। ठीक है, रिक्त स्थानों की आपूर्ति करनी है इसमें। आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला फ्लोएम। तो पहले तो ये देखिए कि बात किसकी हो रही है, पानी ले जाने की। ठीक है, पानी की बात हो रही है तो इसमें हमें पानी को खोजना है पहले तो। ठीक है, और कहाँ ले जाया जाता है, अवरोही या आरोही, ये देखना है, असेंडिंग या डिसेंडिंग। तो पहले तो हमें ये बात पता है कि पानी जो है उसकी आपूर्ति पेड़ में कहाँ से होती है, मिट्टी से। मिट्टी से कौन करता है, जड़ें सोखती हैं। ठीक है, और जड़ों, जड़ होती है नीचे, नीचे से ऊपर बढ़ता है पानी। ठीक है, ये बात तो पता है ना। तो हमेशा आरोही होगा, अवरोही तो होगा नहीं, तो अवरोही को काट दिया जाए, क्यों जी। तो दूसरा वाला जो रिक्त स्थान है उसमें तो आरोही आएगा, नीचे से ऊपर पानी जाता है। दूसरा, पानी की बात हो रही है तो हमें पता है पानी के लिए जाइलम होता है, खाने के लिए फ्लोएम होता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, घबराइएगा नहीं, सरल है प्रश्न। प्रश्न नंबर चार सौ बासठ हमने देखा, हम लोग आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर चार सौ तिरसठ आपके सामने है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि एंजाइम निम्नलिखित में से किससे बने होते हैं। तो एंजाइम क्या होते हैं, एंजाइम का मेन काम क्या होता है कि कोई भी बायोलॉजिकल प्रोसेस या कोई भी क्रिया हो रही है बायोलॉजिकल या बायोकेमिकल, उसमें ये क्या करते हैं, ये उस रिएक्शन को या जो क्रिया हो रही है उसकी गति को बढ़ाने का जो काम करता है वो करता है कैटलिस्ट। तो जो एंजाइम है वो एक तरह के कैटलिस्ट हैं। ठीक है, और ये जो कैटलिस्ट होते हैं ये क्या है, एंजाइम किससे बने हैं, तो ये बने होते हैं प्रोटीन से। ठीक है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। लिपिड्स का मतलब हो गया वसा या फैट्स, पॉलीसेकेराइड हो गई शुगर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन बी सही है।
प्रश्न नंबर चार सौ चौंसठ आपके सामने है। प्रश्न चार नंबर चार सौ चौंसठ पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक मोनोसैकेराइड नहीं है। अब मोनोसैकेराइड क्या होता है? मोनोसैकेराइड का मतलब हो गया single molecule, C six H twelve O six. किसका फॉर्मूला है? ग्लूकोज का। नहीं पूछा है, ध्यान रखिएगा। तो ग्लूकोज मोनोसैकेराइड है, सिंगल शुगर से बना हुआ है। फ्रक्टोज ये भी सिंगल शुगर से बना हुआ फ्रक्टोज मिलता है फलों में। गैलेक्टोज ये भी सिंगल शुगर का है, सब सी सिक्स ही है, सी छः सी छः सी छः। फ़र्क स्ट्रक्चर में, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की पोजीशन बदल जाने की वजह से नाम बदल गए और सब्सटेंस बदल गया, ठीक है। और जो सुक्रोज होता है वो होता है सी बारह, ठीक है। हमारे घर में जो चीनी आती है वो सुक्रोज है, गन्ने से जो निकलती है, ठीक है। इसीलिए कहते हैं जब गर्मियों में कहते हैं ना ग्लूकोज साथ में रखना चाहिए, क्यों? तुरंत जो है शरीर को ऊर्जा उत्पन्न करता है। और अगर चीनी खाई जाएगी तो उसको चीनी से शुगर में, शुगर को ग्लूकोज में बदलना पड़ेगा, है ना, पॉलीसेक्राइड से मोनोसेक्राइड में, तब सुक्रोज से ग्लूकोज में बदलेगा, तब हमारे शरीर में एब्जॉर्ब होगा। हमारे शरीर में ग्लूकोज के माध्यम से ही शुगर ट्रांसपोर्ट होती है ना ब्लड में, अभी हमने देखा था। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ठीक है। हम लोग आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर चार सौ पैंसठ आपके सामने है, एक भारी भरकम प्रश्न। आइए देखते हैं क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक पौधे के ऊतकों के बारे में सही नहीं है। प्लांट टिश्यूज़ के बारे में पूछा है, बताना है कौन सा गलत है। ऑप्शन ए क्या कह रहा है कि कोशिकाओं का एक समूह जिसकी एक समान उत्पत्ति होती है और एक विशिष्ट कार्य कर कार्य को प्राप्त करने के लिए एक साथ काम करते हैं, ऐसे ही समूह को तो क्या बोलते हैं? ऊतक बोलते हैं, टिश्यू बोलते हैं। A group of cell performing a particular function, उसी को तो ऊतक कहा जाता है। यही इसकी टिश्यूज़ की डेफिनेशन है। तो भाई ऑप्शन आपसे गलत पूछा, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन ए तो सही है। ऑप्शन बी क्या कह रहा है कि एक पौधे के ऊतक एक जानवर से भिन्न होते हैं क्योंकि वे अपने कार्य और लक्षणों में भिन्न होते हैं। तो ये भी बात सही है बिल्कुल। भाई पेड़ और जानवरों में क्या फ़र्क है? अलग अलग कोशिकाएं, कोशिकाओं का अलग अलग कार्य, और कोशिकाएं जब एक साथ मिल के अलग अलग कार्य करेंगी तो अलग अलग ऊतक का निर्माण होगा, तो वो भी भिन्न हो गए, तो ये बात भी सही है। ऑप्शन सी क्या कह रहा है? पौधे में दो प्रकार के ऊतक होते हैं, अर्थात विभाज्योत्य और स्थायी ऊतक, मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट टिश्यू। ये बात सही है, हम लोगों ने पढ़ा था।
कि जो प्लांट्स होते हैं या पादप हैं उनमें दो प्रकार के मुख्यतः टिश्यूज़ या ऊतक पाए जाते हैं। एक मेरिस्टेमेटिक होता है जो विभाजित ही है, जो बढ़ता रहता है, और एक परमानेंट होता है या स्थायी होता है जिसमें कोई बदलाव नहीं होता, विभाजन नहीं होता, अमूमन मृत होते हैं। तो ये बात भी सही है। ऑप्शन डी देखते हैं। ऑप्शन डी कह रहा है secondary meristematic tissues comprise of sclerenchyma, collenchyma, parenchyma. द्वितीय विभाजोत्य ऊतकों में स्क्लेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, पैरेन्काइमा आते हैं। अब बताइए, देखिए ऐसा है, मेरिस्टेमेटिक की बात हो रही विभाजोत्य, और हमें ये पता है कि स्क्लेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और पेरेन्काइमा या एपिडर्मिस ये विभाजोत्य नहीं है, ये स्थायी ऊतक है, सिंपल परमानेंट टिश्यू है। ठीक है, इनका क्या काम होता है? इनका काम होता है पेड़ को मजबूती देना। ठीक है, स्क्लेरेन्काइमा पढ़ते हैं हम लोग, जो बीज होता है उसके ऊपर जो हार्ड कोटिंग पाई जाती है, जो सख्त सतह है, वो स्क्लेरेन्काइमा बनाता है। ठीक है, प्रश्न नंबर चार सौ पैंसठ मैं गलत पूछा था, डी गलत है। ठीक है, सिक्सटीथ bpsc के लिए क्लास और टेस्ट सीरीज जीएस के लिए दो अक्टूबर से हमारे यहाँ शुरू हो गई है। आप लोग अधिक जानकारी के लिए जो नंबर दिया हुआ है आठ शून्य शून्य दो दो पाँच पाँच जीरो आठ छः पे कॉल करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। प्रश्न नंबर चार सौ पैंसठ तक आज हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। प्रश्न नंबर चार सौ छाछठ से हम लोग कल फिर मिलेंगे और इस श्रृंखला को आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।